हेलो एवरीवन, मैं सीएम Pariksha Manthan के ऑफिशियल YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपका जो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा हुई थी 28 अक्टूबर 2018 में, जिसमें जीएस फर्स्ट पेपर के जितने भी क्वेश्चन हैं उसका डिस्कशन चल रहा है। तो इसमें आपके 150 क्वेश्चंस आते हैं, जैसा कि सभी को पता होगा। तो आपके 150 क्वेश्चंस को इसमें तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसमें आपका पार्ट वन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, जिसमें क्वेश्चन वन से लेकर के 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब इस पार्ट आपका जो पार्ट नंबर टू है, इसमें हम लोग देखेंगे आपके 51 के आगे के जितने भी क्वेश्चंस हैं, 100 तक क्वेश्चन को इसमें डिस्कस करेंगे। और आप लोगों के लिए जो प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करना अत्यधिक आवश्यक इसलिए हो जाता है क्योंकि आपको एक आइडिया लग जाता है कि जितने भी क्वेश्चंस आते हैं उनकी प्रकृति और प्रारूप किस टाइप के होता है, यानी जो क्वेश्चंस आते हैं उनका स्टूडेंट किस टाइप का होता है, जिससे हमको एक आइडिया लगता है कि जो आने वाले एग्जाम हैं उनमें क्वेश्चंस हैं वो किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो आपको आपका पार्ट फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है, आपका ये सेकेंड पार्ट है। तो चलिए देखते हैं और समय को ध्यान में रखते हुए सेशन को कंटिन्यू करते हैं। पार्ट नंबर टू का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत की निम्नलिखित नदियों में कौन सी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। यहाँ पे आपको बताना है, यहाँ पे नदियाँ दी गई हैं, ऐसी कौन सी नदी है जो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। तो आपकी जो तापी नदी है वो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। तो ये कहाँ से निकलती है? ये नदी आपकी जो है वो मध्य प्रदेश के बैतूल जनपद के महादेव पहाड़ी से निकलती है। कहाँ से? मध्य प्रदेश के बैतूल जनपद के महादेव पहाड़ी से निकलती है। और उसके बाद में जो नदी है ये अरब सागर की खंबात की खाड़ी में गिरती है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? राइट आंसर आपका हो जाएगा option number B, Tapti Tapi नदी जो है वो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। तो right answer option number B हो जाएगा। और ये जो क्वेश्चन आया था ये हमारी पुस्तक भारत का भूगोल से आया था और पेज नंबर फोर्टी। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में किसमें प्रति गाय दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक है। तो यहाँ पे आप लोग एक चीज़ याद रखिएगा कि आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित देशों में किसमें प्रति गाय दुग्ध का जो औसत वार्षिक उत्पादन है वो सर्वाधिक है। तो जो प्रति गाय दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन है वो कहाँ पे हो जाएगा? ये डेनमार्क में हो जाएगा। लेकिन यदि आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाए कि कुल जो है वो दुग्ध का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ पे है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? भारत हो जाएगा। लेकिन आपसे यहाँ पे क्या पूछा गया? आपसे यहाँ पे पूछा गया प्रति गाय, तो इसलिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option number C, Denmark.
अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में जो महिला साक्षरता दर है वो सबसे कम है, कहाँ पे है? तो आपका जो श्रावस्ती डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे जो महिला की साक्षरता दर है वो सबसे कम है। तो वहाँ पे कितनी है? तो वहाँ पे 34.8% जो है महिला की साक्षरता दर है और उसके बाद में जो पुरुष साक्षरता दर है वो 57.2% है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी श्रावस्ती। और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था, पेज नंबर चवालीस। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा निम्नलिखित प्रमुख फसलों में से किसकी किस्में हैं? आपको बताना है कि जो आपकी सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा ये जो किस्में हैं ये किस की फसलें हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा डी। ये सभी जो किस्में हैं ये अंगूर की किस्में हैं। किसकी? अंगूर की। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है? यानी भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पे इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो कौन सा है? केरल जो है। केरल क्या है? केरल राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये सबसे बड़ा मसाले का उत्पादन करता है। कौन? केरल राज्य। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan से आया था, Pariksha Manthan की जो भारत का भूगोल पुस्तक है उससे आया था, जो संशोधित संस्करण था, और पेज नंबर आपका सेवेंटी थ्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ आपको सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट से आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे राज्य दिए गए हैं और उसके बाद में यहाँ पे सर्वोच्च सबसे ऊंची चोटी दी गई है। तो सभी को जैसे पता होगा आपकी जो केरल है, केरल की राज्य की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ये अनाईमुडी है। तो इसको कहाँ से सुमेलित करेंगे? अनाईमुडी से सुमेलित करेंगे। उसके बाद आपका जो नागालैंड है वो किसे सुमेलित है? नागालैंड ये सारामती चोटी से सुमेलित है। उसके बाद आपका उत्तराखंड है, ये नंदा देवी सुमेलित हो जाएगा। और बचा क्या यहाँ पे? तमिलनाडु। तो तमिलनाडु है ये दोड्डा बेट्टा से सुमेलित हो जाएगा। तो इसलिए आपका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। Right answer option number C हो जाएगा। और ये क्वेश्चन जो आया था ये Pariksha Manthan भारत का भूगोल जो पुस्तक है उससे आया था और पेज नंबर ट्वेंटी थ्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला कह रहा है कि निम्नलिखित देशों में कौन सा विश्व में आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है? तो ऐसा कौन सा देश यहाँ पे है जो आयोडीन में अग्रणी उत्पादक है? तो आपका जो चिली है वो आयोडीन में अग्रणी उत्पादक देश है। ये जो था ये 2012-17 तक औसत रूप से लगभग 20,000 मीट्रिक टन आयोडीन का उत्पादक करके विश्व में सर्वप्रथम बना था।
तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चिली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में किसमें ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात न्यूनतम है? तो यानी कि ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात जो है वो न्यूनतम है। तो कहाँ पे है? तो आपका जो हरियाणा राज्य है तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे चाहे ग्रामीण क्षेत्र देखा जाए चाहे शहरी क्षेत्र देखा जाए, दोनों में क्या है, वहाँ पे दोनों में शिशु लिंगानुपात है वो न्यूनतम है। कितना है वहाँ पे? आठ सौ उन्नासी। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हरियाणा। और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था और पेज नंबर थर्टी सिक्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या जो है वो सर्वाधिक है? तो किसकी जो ग्रामीण जनसंख्या है वो सर्वाधिक है? तो आपका जो उत्तर प्रदेश राज्य है वहाँ की जो ग्रामीण जनसंख्या है वो सर्वाधिक है 2011 की जनगणना के अनुसार। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था, पेज नंबर फोर्टी टू। अगला देखते हैं, अगला क्या है? अगला क्वेश्चन है, निम्न घटनाओं पर विचार कीजिए। यहाँ पे एक घटना दी गई है, आपको इसमें विचार करना है। उपरोक्त घटनाओं को पृथ्वी पर उनके उत्पन्न होने के कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो देखो सबसे पहले आपका हो जाएगा कवच वाले जीव। क्या हो जाएगा? कवच वाले जीव फर्स्ट नंबर पे हो जाएंगे। उसके बाद सेकंड पे क्या हो जाएगा आपका? सेकंड पे आएगा पहला कीट हो जाएगा, पहला कीट। और उसके बाद में आपका जो थर्ड पे हो जाएगा पहला सरीसृप, पहला सरीसृप हो जाएगा। और उसके बाद में हो जाएगा आपका पहला स्तनधारी। लास्ट में क्या हो जाएगा? पहला स्तनधारी। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वर्तमान जनसंख्या के सुखों का परित्याग किए बिना भविष्य के लिए ऊर्जा तथा अन्य संसाधनों की बचत निम्न में कौन सी अवधारणा की परिभाषा है? तो यहाँ पे जो आपका संपोषणी विकास है, क्या संपोषणी विकास है, उसकी परिभाषा की अवधारणा की। जैसे आपका संपोषणी विकास क्या कहता है कि वर्तमान में जनसंख्या के सुखों का परित्याग किए बिना भविष्य के लिए ऊर्जा तथा एवं अन्य संसाधनों की बचत जो है वो क्या है, संपोषणी विकास की एक अवधारणा है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, संपोषणी विकास। ये जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन की जो हमारी संशोधित संस्करण था दो हज़ार सत्रह उन्नीस का, उससे आया था पेज नंबर एक हज़ार बावन। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन है कि विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, तो सभी को पता होगा, काफ़ी इजी क्वेश्चन था। जो विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है वो 11 जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को मनाया जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था, पेज नंबर क्या था? 108। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला है कि निम्नलिखित में कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है, यानी कौन है जो भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है। तो आपका जो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी दिया गया है योजना आयोग। तो अब योजना आयोग को जैसे सभी को पता होगा, योजना आयोग के स्थान पर क्या हो गया अब नीति आयोग। और इसका जो गठन हुआ था नीति आयोग का वो कब किया गया था? तो वो जनवरी 2015 में किया गया था। कब किया गया था? जनवरी 2015 में किया गया था। और जो इसके अध्यक्ष होते हैं वो भारत का प्रधानमंत्री ही नीति आयोग का क्या होता है? अध्यक्ष होता है। तो जो भारत में गरीबी रेखा का जो निर्धारण करता है वो कौन करता है? वो नीति आयोग करता है। और जो नीति आयोग है ये, ये योजना आयोग द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष में एक एन द्वारा जो किए गए गृहस्थ उपभोक्ता व्यय के संबंध में बड़े सैंपल के जो सर्वेक्षण से प्राप्त आंकड़ों का इस्तेमाल करके ही ये गरीबी का अनुमान लगाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा योजना आयोग, यानी अब क्या हो गया ये नीति आयोग। और जो क्वेश्चन ये आया था ये Pariksha Manthan सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन की जो संशोधित संस्करण था 2017 और 19 का, और पेज नंबर एक सौ उनचास। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर है, यानी इसमें से कौन राज्य जो हैं वो सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर हैं। तो देखो आपका जो राज महाराष्ट्र है, यहाँ पे जो आपका महाराष्ट्र है वो प्रथम पे है, और उसके बाद आपका उत्तर प्रदेश आता है और आपका थर्ड नंबर पे पश्चिम बंगाल आता है। तो अगर महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ पे eight point seventy five percent है सड़कें, और उसके बाद में उत्तर प्रदेश का आपका हो जाएगा eight point thirty two percent, और उसके बाद आपका जो पश्चिम बंगाल है वहाँ पे six point thirty eight percent. तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ई महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र जो है वो प्रथम पायदान पे है। तो right answer option number A हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आया था ये भारत का भूगोल से आया था, जो संशोधित संस्करण था हमारा 2017-19 का, पेज नंबर 190। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला कह रहा है कि भारत में प्रत्यक्ष कर कोड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, यानी जो प्रत्यक्ष कर है वो किससे संबंधित है। तो आपका जो प्रत्यक्ष कर है वो आयकर से संबंधित, किससे? आयकर से संबंधित है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब जानते हैं कि प्रत्यक्ष कर क्या होता है। देखो जो प्रत्यक्ष कर होता है वो कर होता है जो लोगों से सीधे लिए जाते हैं। तो आपका जो लोगों से सीधे लिए जाते हैं तो आपका आयकर क्या होगा, ये प्रत्यक्ष कर हो गया। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि ग्रीन पीस इंटरनेशनल का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो आपका जो ग्रीन पीस है उसका जो मुख्यालय है वो एम्स्टर्डम नीदरलैंड में स्थित है। और ये जो है ये गैर सरकारी पर्यावरणीय संगठन है और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1971 में हुई थी। कनाडाई और अमेरिका के पूर्व पर्यावरण जो इरविंग स्टोवे थे तथा डोरोथी स्टोवे ने उनके ग्रीन पीस की स्थापना की थी इन लोगों ने। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एम्स्टर्डम। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी इंडेक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आपका जो एबीसी इंडेक्स है वो किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्वास्थ्य से संबंधित है। देखो आपका जो एबीसी इंडेक्स है ये भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी इंडेक्स जो है स्वास्थ्य से संबंधित है। इसका जो पूरा नाम होता है वो the achievement of babies and children index. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग के अनुसार विश्व का कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जो है वो शहरी क्षेत्रों में निवास करता है। यानी कि संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग के अनुसार विश्व में कुल जनसंख्या क्या है, यानी कि जितनी जनसंख्या है उसका कुल जनसंख्या का कितना परसेंट जो है भाग शहरी क्षेत्रों में निवास करता है। तो आपका जो 55% जो लोग हैं वो कहाँ निवास करते हैं? वो शहरी क्षेत्रों में निवास करते हैं। और 2000 एक चीज़ यहाँ पे आप लोग नोट कर लीजिएगा कि 2050 तक, यानी 2050 तक ये आंकड़ा बढ़ के कितना हो जाएगा, लगभग एट्टी सिक्सटी एट परसेंट जो लोग क्या हो जाएंगे, उम्मीद है कि 68% लोग शहरी क्षेत्र में निवास करने लगेंगे 2050 तक। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि राइट आंसर इसका इसलिए हो जाएगा 55%। तो ये प्रेजेंट टाइम क्या है, फाइव फिफ्टी फाइव परसेंट लोग ही शहरी क्षेत्रों में निवास करते हैं। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि निम्नलिखित में कौन द्वितीय प्रदूषक है? तो आपको बताना है कि द्वितीय प्रदूषक कौन है। तो आपका जो स्मॉग है ये क्या है, ये एक द्वितीय प्रदूषक है। आप समझते हैं द्वितीय प्रदूषक क्या होता है। देखो द्वितीय प्रदूषक जो होता है यह प्रदूषकों की उत्पत्ति वायुमंडल में पहले से उपस्थित या दो से अधिक जो प्राथमिक प्रदूषक हैं और उनके सामान्य वातावरणीय पदार्थों के बीच एक रासायनिक अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप होती है। ये अत्यधिक घातक प्रदूषक होते हैं। इनका जो उदाहरण देखें तो आपका जो ओजोन है ये भी द्वितीयक प्रदूषक है। उसके बाद में आपका जो सल्फ्यूरिक अम्ल है ये भी द्वितीयक प्रदूषक है। उसके बाद में आपका नाइट्रिक अम्ल, उसके बाद में आपका पराक्सी एसिटिक नाइट्रिक हो गया, ये सारे क्या हो गए, ये सब द्वितीयक प्रदूषक हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आपसे पूछा क्या गया, पूछा गया है कि निम्नलिखित में द्वितीयक प्रदूषक कौन है। तो आपका जो स्मॉग है वो क्या है, द्वितीयक प्रदूषक है। तो अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला है कि निम्नलिखित पारिस्थितिकी तंत्रों में किसमें प्रजाति विविधता सापेक्षता काफ़ी अधिक होती है? तो किसमें जो होती है वो प्रजाति विविधता सापेक्षता सबसे अधिक होती है। तो इसका देखो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि जो आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं वहाँ पे आपको प्रजाति विविधता वो अत्यधिक देखने को मिलती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। और जो क्वेश्चन आया था ये आपका Pariksha Manthan पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी जो संशोधित संस्करण था हमारा 2017-19 का, उससे आया था पेज नंबर 68। अगला देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि निम्नलिखित में कौन कीटों से प्राप्त नहीं होता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से ऐसा कौन सा वो है जो कीटों से नहीं प्राप्त होता है? तो जो आपका मोती है वो कीटों से प्राप्त नहीं होता है। उसके बाद में आपका जो रेशम है, आपका शहद है, आपका लाख है, ये तीनों चीज़ें क्या होती हैं वो कीटों से ही प्राप्त होती हैं, लेकिन हमको जो मोती जो है वो कीटों से प्राप्त नहीं होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी मोती। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सामान्य परिस्थिति में वृक्ष के पत्तों की सरसराहट का डेसिबल स्तर प्रदर्शित करता है? यानी कि जो आपका सामान्य परिस्थिति में वृक्ष के जो पत्ते होते हैं उनकी जो सरसराहट होती है उसका जो डेसिबल स्तर है प्रदर्शित करता है कितना, तो ट्वेंटी डेसिबल, कितना, ट्वेंटी डेसिबल। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है कि जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन कॉप ट्वेंटी वन आयोजित हुआ था, तो कहाँ पे आयोजित किया गया था ये? तो आपका ये जो कॉप ट्वेंटी वन संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन था वो पेरिस में आयोजित किया गया था। कहाँ पे? पेरिस में आयोजित किया गया था। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आया था कि जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन कॉप ट्वेंटी वन जो हुआ था वो पेरिस में आयोजित हुआ था। और जो क्वेश्चन ये कहाँ से आया था, ये Pariksha Manthan करंट अफेयर की जो ईयर बुक आती उससे आया था। पेज नंबर क्या था, पेज नंबर था सिक्सटी सेवन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number B right answer हो जाएगा। अगला देखते हैं अगला क्या है। अगला है कि जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना कब लोकार्पित की गई थी? तो जलवायु परिवर्तन पर जो भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना लोकार्पित की गई थी वो 2008 में लोकार्पित की गई थी। कब की गई थी? 2008 में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका वी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो आपका जो सागरीय महासागरीय जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो सबसे अधिक क्या है, सबसे अधिक स्थिर है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई।
क्योंकि जो आपका देखो प्राकृतिक, प्रकृति में सागरों को सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र माना जाता है, क्योंकि इसकी जो लवणता है, लवणता घुलित ऑक्सीजन और प्रवेशित प्रकाश, तापमान सामान्यतः थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ स्थिर रहते हैं। तो सबसे राइट अच्छा राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सागरी या महासागर। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कि इंसिनरेटर्स का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो आपका जो इंसिनरेटर्स है उसका जो उपयोग होता है वो कूड़ा कचरा को जलाने के लिए, यानी कूड़ा कचरा होता है उसको जलाने के लिए इंसिनरेटर्स का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हरित गृह प्रभाव क्या है? तो हरित गृह प्रभाव जो है वो आपका वैश्विक तापमान में वृद्धि करता है। हरित गृह प्रभाव जो है वो आपका जो वैश्विक तापमान यानी जो ग्लोबल वार्मिंग है उसमें क्या करता है, उसमें वृद्धि करता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जो क्वेश्चन आपका आया था ये Pariksha Manthan पर्यावरण पारिस्थितिकी से आया था, जो आपका संशोधित संस्करण था 2017-19 का, पेज नंबर आपका क्या था? 171। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग है? तो प्राकृतिक गैस यानी कि आप जो मीथेन सी एच फोर, तो इसका मुख्य भाग क्या है? आपका जानवरों की जो जुगाली हो गई, उसके बाद में धान की खेत तथा कोयला की खानें, ये सब क्या होती हैं? ये मीथेन गैस उत्सर्जित करती हैं। तो राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, मीथेन। और ये जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan पर्यावरण पारिस्थितिकी से आया था, जो संशोधित संस्करण था इसका 2017 और 19 का, पेज नंबर 136। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पशुओं को दिए जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है? तो आपके जो गिद्ध हैं वर्तमान समय देखोगे उनकी जो संख्या है बहुत कम है। तो क्यों इसकी संख्या बहुत कम है? तो जो पशुओं को आपका जो डिक्लोफिनेक जो दिया जाता था दर्द निवारक मेडिसिन, तो उसके कारण ही गिद्धों की जो संख्या है वो लगभग विलुप्त होने के कगार पर, क्योंकि ये जब जानवर को दिया जाता था तो वो जब एक्सपायर हो जाते तो गिद्ध क्या करते थे, उसको खाते थे, तो उसका जो अवशेष था वो गिद्धों में जाता था, इसलिए क्या हो जाता था तो इनकी संख्या क्या है समाप्त होने के कगार पर है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और ये जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से आया था। पेज नंबर आपका क्या था? पेज नंबर 252। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित देशों में कौन सा 2015 में सर्वाधिक सी ओ टू का उत्सर्जक था? तो कौन सा था? तो आपका जो चीन था, चीन क्या था 2015 में सी ओ टू का सर्वाधिक उत्पादन चीन ने किया था। और उसके बाद कौन था? उसके बाद में आपका संयुक्त राज्य अमेरिका था। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, एक संयुक्त राज्य अमेरिका था। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन से कथन यहाँ पे सही आपको बताना है। फर्स्ट कथन क्या है? फर्स्ट कथन कह रहा है कि प्राकृतिक आपदाएं सर्वाधिक क्षति जो होती हैं विकासशील देशों में ही करती हैं। बिल्कुल राइट है, यानी जो प्राकृतिक आपदाएं आती हैं सर्वाधिक क्या होती हैं, प्राकृतिक जो होती हैं आपदाएं वो विकासशील देशों में सर्वाधिक नुकसान पहुंचाती हैं, तो आपका राइट हो जाएगा। सेकंड क्या है? सेकंड है भोपाल गैस त्रासदी जो है मानव निर्मित है, ये भी बिल्कुल राइट है, यानी जो आपकी भोपाल गैस त्रासदी हुई थी ये मानव निर्मित थी। उसके बाद में थर्ड पे क्या है, भारत आपदा युक्त देश है। ऐसा नहीं कि भारत आपदा युक्त देश नहीं है, गलत हो जाएगा, क्योंकि भारत में आपदाएं तो आती हैं लेकिन भारत आपदा युक्त देश नहीं है। उसके बाद में फोर्थ क्या दिया गया है, मैंग्रोव चक्रवातों का प्रभाव कम करते हैं, यानी जो मैंग्रोव हैं वो चक्रवातों का प्रभाव कम करते हैं, तो बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी आपका फर्स्ट सेकंड और फोर्थ राइट हो जाएगा। तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में किसका वेग अधिकतम होता है? तो आपका जो प्रकाश है, प्रकाश का जो वेग होता है वो सबसे अधिक होता है, कितना होता है? लगभग जो होता है इसका तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड प्रकाश का वेग होता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जो ग्रेफीन होता है, तो ग्रेफीन क्या होता है, ये कार्बन की एक नैनो प्रतिरूप होता है, यानी जो आपका ग्रेफीन है ये कार्बन का एक नैनो प्रतिरूप है, नैनो प्रतिरूप है, आप लोग याद रखिएगा इसको, ये नैनो प्रतिरूप है कार्बन का एक ही। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर आपका। और ये जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan की जो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पुस्तक है तो उससे आया था, पेज नंबर आपका फोर्टीन था। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ध्वनि का वेग अधिकतम होगा, तो किसमें जो आपका जो ध्वनि का वेग होगा वो अधिकतम होगा? तो आपका जो लोहा है यानी इस्पात यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे ध्वनि का जो वेग होगा वो सबसे अधिक किसमें होगा, वो इस्पात में होगा। तो इसलिए राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, option number D right answer हो जाएगा। अगला देखते हैं, जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan सामान्य ज्ञान और जो सामान्य अध्ययन की संशोधित संस्करण था हमारा दो हज़ार सत्रह उन्नीस का, वहाँ से क्वेश्चन आया था, पेज नंबर आठ सौ तीस। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है धुआं में आंखों को प्रभावित करने वाला कौन सा शक्तिशाली उत्तेज्य होता है? तो आपका जो पैराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट होता है वो धुआं में शक्तिशाली उत्तेज्य होता है, जिससे क्या होती है, आंखों में सर्वाधिक जलन उत्पन्न होती है। जब आपके आपको जो धुआं लगता है तो जो आंखों में आपकी जो जलन टाइप में उत्पन्न होती है वो किसके कारण होती है, वो वो पेराक्सी एसिटाइल नाइट्रेट के कारण ही होती है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से आया था, जो आपका संशोधित संस्करण था, और पेज नंबर वन thirty six, page number one thirty six से आया था। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला है कि a brief history of time नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो आपकी जो a brief history of time जो पुस्तक थी उसको स्टीफन हॉकिंग के द्वारा लिखी गई थी, यानी उसके जो राइटर थे वो स्टीफन हॉकिंग थे, a brief history of time. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। और ये क्वेश्चन ये आपका आया था, ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था और पेज नंबर एक सौ तीन। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि निम्नलिखित में कौन सा विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? तो बिल्कुल आप लोग बता दोगे, बहुत राइट को, बहुत इजी क्वेश्चन था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका जो आंवला है वो क्या है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। उसके बाद में आपका जो नींबू है, और नींबू के बाद में आपका संतरा हो गया, उसके बाद में आपका नारंगी हो गया, ये क्या है, नारंगी के बाद अमरूद आपका हो गया, ये सब क्या है, विटामिन सी के स्रोत हैं। लेकिन सबसे अच्छा आपसे पूछा गया स्रोत कौन सा है, तो सबसे अच्छा यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंवला। Right answer option number D. और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से आया था, पेज नंबर दो सौ उनतालीस। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित ग्रहों में कौन जीवन के अस्तित्व के लिए उपयुक्त हो सकता है? यानी कि जीवन के अस्तित्व के लिए कौन उपयुक्त हो सकता है, यानी कि आपका जो मंगल ग्रह है वहाँ पे क्या है, जीवन संभव है। और, और वहाँ पे नासा के द्वारा एक प्रक्षेपित उपग्रह द्वारा या भूमिगत जल के झीलें यहाँ पे होने का संकेत प्राप्त हुआ है नासा के द्वारा। उन्होंने खोजा है कि वहाँ पे जो है झीलें, भूमिगत जल के झीलें होने का संकेत वहाँ से प्राप्त हुआ है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मंगल पे क्या है, जीवन का अस्तित्व है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि आइंस्टीन को निम्न में से उनके किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, तो किस सिद्धांत के लिए दिया गया था? तो प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और एक पुरस्कार कब दिया गया था? ये नाइनटीन ट्वेंटी वन में दिया गया था। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा कि आइंस्टीन को नाइनटीन ट्वेंटी वन में प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए ही नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और ये जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन की जो संशोधित संस्करण था हमारा, उससे आया था पेज नंबर आठ सौ दो। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि निम्नलिखित ऊर्जा स्रोतों में कौन पर्यावरणीय प्रदूषण नहीं उत्पन्न करता है? यानी पर्यावरणीय प्रदूषण कौन उत्पन्न नहीं करता आपको बताना है। तो देखो आपका जो सौर ऊर्जा है वो पर्यावरणीय प्रदूषण नहीं करता है। यदि हम देखें तो हमारे पास पर्यावरण हितैषी और स्वच्छ ऊर्जा के बहुत सारे विकल्प हैं, जैसे आपका सौर ऊर्जा हो गया, उसके बाद आपका वन ऊर्जा हो गया, उसके बाद में जौहरी ऊर्जा, जल ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, ये सब क्या है, और हाइड्रोजन ऊर्जा, इससे क्या होता है, ये सब पर्यावरण प्रदूषण नहीं करती हैं। लेकिन आपका जो नाभिकीय ऊर्जा हो गया, पेट्रोलियम ऊर्जा हो गई, उसके बाद में आपका जो कोयला ऊर्जा हो गई, ये क्या होता है, इससे प्रदूषण अत्यधिक उत्पन्न होता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, आपसे पूछा गया कि जो कौन प्रदूषण नहीं उत्पन्न करता है, तो सौर ऊर्जा के द्वारा प्रदूषण नहीं उत्पन्न होता है। तो right answer option number B हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आपका आया था ये Pariksha Manthan पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से आया था, और जो इसका संशोधित संस्करण था 2017-19 का, और पेज नंबर 220। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं। तो देखो आपका जो समाजवादी और उदार बौद्धिकतावादी और गांधीवादी, इन तीनों रूपों में वर्गीकृत किया जाता है, किया जा सकता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व को। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे उपरोक्त सभी क्या हैं, सही हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आपका आया था ये Pariksha Manthan की भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था का संशोधित जो संस्करण था 2017-18 का, उससे आया था। पेज नंबर क्या था, 63 से 65। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे अशोक चंद्रा द्वारा भारत में आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा गया है? तो किसे आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा गया है? तो देखो आपका जो योजना आयोग है, आपको पहले मैंने बताया कि योजना आयोग के स्थान पर अब नीति आयोग हो गया है। और इसका जो गठन किया गया था वो कब किया गया था, वो जनवरी 2015 में किया गया था। और इसके जो जनवरी 2015 में किया गया था, और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं, इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होता है। तो यहाँ पे आपसे पूछा क्या गया है, यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे अशोक चंद्रा द्वारा भारत में आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा गया है? तो योजना आयोग यानी नीति आयोग को ही भारत में आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा गया है। क्यों कहा गया है? क्योंकि यह ना तो एक ये गैर संवैधानिक संस्था है, यानी कि एक गैर संस्था संवैधानिक संस्था है, और उसके बाद में भी आर्थिक मामलों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी आपका जो नीति आयोग है यह एक गैर संवैधानिक संस्था होते हुए भी होते हुए भी आर्थिक मामलों में अत्यधिक जो है अपनी भूमिका निभाता है, जिसके कारण अशोक चंद्रा ने इसे क्या आलोचना करते हुए इसे आर्थिक मंत्रिपरिषद कहा है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन है कि भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका को शामिल किया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो उस समय भारत के मुख्य जो न्यायाधीश थे वो पी एन भगवती थे। कौन थे? पी एन भगवती थे। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन आया था ये आपका Pariksha Manthan की जो भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था का जो संशोधित संस्करण था 2017 और 18 का, वहाँ से आया था। पेज नंबर आपका 200।
अगला क्वेश्चन है, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के लेखक कौन थे? तो आपकी जो एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक थी उसके जो लेखक थे यानी राइटर थे वो संजय बारू थे। कौन थे? संजय बारू थे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है कि भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की सही तिथि बताइए। यानी कि भारत की जो अंतिम बैठक हुई, भारत की संविधान सभा की जो अंतिम बैठक हुई थी वो कब हुई थी आपको बताना है यहाँ पे। तो जो इसकी अंतिम बैठक हुई थी वो 24 जनवरी 1950 यानी 24 जनवरी 1950 में हुई थी। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था का जो संशोधित संस्करण था 2017 एवं 18 का, पेज नंबर थ्री। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भंग नहीं किया जा सकता पर समाप्त किया जा सकता है। तो आपका जो विधान परिषद है तो इसको भंग नहीं यानी इसको विघटित नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको समाप्त किया जा सकता है। अगर देखा जाए तो अभी बहुत सारे राज्यों में क्या है, विधान परिषद नहीं है। तो ये क्वेश्चन जो आया था आपका ये Pariksha Manthan भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था से आया था, जो इसका संशोधित संस्करण था और पेज नंबर 105 से 106। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी इसका विघटन नहीं किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा महिला एवं बाल विकास के लिए स्वतंत्र मंत्रालय कब स्थापित किया गया था? तो स्वतंत्र मंत्रालय कब स्थापित किया गया? देखो यहाँ पे इतने चारों ऑप्शन में से कोई ऑप्शन सही नहीं है। और जो क्वेश्चन था ये क्वेश्चन डाउटफुल भी था। तो देखो अगर देखा जाए, अगर इसकी जो स्थापना की बात करें तो इसकी जो स्थापना वर्ष 1985 में मानव संसाधन मंत्रालय के एक भाग के रूप में की गई थी, लेकिन उसके बाद में तीस जनवरी, तीस जनवरी 2006 को मंत्रालय के रूप में कर दिया गया, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया गया था। तो देखो ये डाउटफुल क्वेश्चन है, तो एक आप लोग देख लीजिए इसको, तो डाउटफुल क्वेश्चन आपका था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं आप लोग हम। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि लोकसभा में केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व कितना हो सकता है? देखो अनु आर्टिकल यानी अनुच्छेद 81 में लोकसभा की संख्या का जो विवरण दिया गया है, इसके अनुसार जो आपके संघ शासित यानी यूनियन टेरिटरी प्रदेशों, प्रदेशों का जो निर्वाचित प्रतिनिधित्व की अधिकतम संख्या है वो 20 हो सकती है। कितनी हो सकती है? 20 हो सकती है, यानी ऑप्शन आपका वी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखने से पहले आपका ये बताएं, एक क्वेश्चन हमारा आया था Pariksha Manthan भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था की जो संशोधित संस्करण पुस्तक थी हमारी 2017 और 18 की, पेज नंबर आपका 81 था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है 14 जून से 15 जुलाई 2018 तक रूस में आयोजित फीफा विश्व कप में कुल कितनी टीमों ने भाग लिया था? तो काफ़ी इजी है, फैक्चुअल क्वेश्चन था। तो इसमें कुल जो टीमें थी 32 यानी 32 टीमों ने इसमें भाग लिया था।
तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और जो क्वेश्चन आपका आया था ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था, पेज नंबर आपका वन फिफ्टी एट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित देशों में किसमें प्रधानमंत्री मोदी ने 11 मई 2018 को रामायण सर्किट की शुरुआत की थी? तो कहाँ पे की थी? तो इन्होंने नेपाल में की थी। कहाँ पे? नेपाल में ही इन्होंने रामायण सर्किट की शुरुआत की थी। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नेपाल। और जो आपका क्वेश्चन आया था ये Pariksha Manthan लक्ष्य थ्री से आया था और पेज नंबर वन फिफ्टी फोर्टी फाइव। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। तो आपका ये पार्ट टू कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद आपका पार्ट नंबर थर्ड है। तो आपके जो पार्ट नंबर थर्ड है उसमें हम लोग हंड्रेड के आगे के जितने भी क्वेश्चन हैं उन क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे और आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं आपको पार्ट नंबर थ्री के साथ। Thank you so much, thanks for watching.